नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. MithunRashi October 2024 मासिक राशिफल। तो अक्टूबर के महीने में अगर हम ग्रहों की स्थिति की बात करें तो देखिए, आपका प्रेम, वैवाहिक जीवन, आपका करियर, आपका बिजनेस, आपका स्वास्थ्य, आप अगर स्टूडेंट हैं तो आपकी पढ़ाई, आपका लव लाइफ, तमाम चीज़ें विस्तार से जानेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। देखिए मिथुन राशि वालों, आपके पहले घर में मंगल विराजमान है और बुध, केतु, सूर्य आपके, अ, जो चौथे घर में है यानी कन्या राशि में। और दूसरा, इस समय शनिदेव आपके लिए कुंभ राशि में वक्री अवस्था में है, राहु मीन राशि में है। अब देखिए, सबसे पहले बात हम करें आपके स्वास्थ्य की, तो देखिए आप जो मंगल है ना, वो आपके लिए आपके लग्न में बैठे हैं, दृष्टि डालेंगे विवाह भाव पर, मांगलिक दोष बनाकर भी बैठे हैं। तो मंगल का पहले घर में होने से थोड़ा सा टेंशन देता है, क्रोध देता है, सर को, अ, एकदम से एग्रेसिव मोड में रखता है। ये मंगल का पावर है, तो इस पर थोड़ा कंट्रोल कीजिए। हनुमान चालीसा पढ़कर दिन की शुरुआत कीजिए तो आपका जो स्वास्थ्य के मामलों में शरीर से आप स्वस्थ रहेंगे पर दिमाग से थोड़ा टेंशन रहेगा, तो इस पर ध्यान रखिएगा। अब देखिए बुध आपका बढ़िया है, बुध आपकी हेल्प करेगा आपके स्वास्थ्य को बेहतर रखने में, यहाँ पर टेंशन नहीं है। जो विद्यार्थी हैं पढ़ाई लिखाई के मामलों में आपके लिए 13 अक्टूबर तक, अ, समय ज़्यादा अच्छा है। और दूसरा, इसके बाद का भी वक्त बढ़िया है, आपको ज़्यादा चिंता नहीं करना है, पढ़ाई में मन भी लगेगा। गायत्री मंत्र जरूर पढ़िए और बेवजह समय नष्ट ना करें तो उत्तम रहेगा। बुद्धिमानी से आप अगर एग्जाम की तैयारी करेंगे तो बहुत अच्छा है, तो समय अनुकूल है आपके लिए, बड़ा टेंशन नहीं है। अब देखिए 13 अक्टूबर के बाद यहाँ पर क्या होगा ना कि आपका मन क्या चाहता है ये आप ठीक से सोच नहीं पाएँगे, यानी कि आपको लगेगा करें ना करें, जाएँ ना जाएँ, यानी कि शुक्र आपको पढ़ने के लिए प्रोत्साहित तो करेगा, लेकिन मन जो है ना आपका थोड़ा सा, अ, खेल मस्ती, टेलीविज़न, मोबाइल की तरफ भी लगेगा। बस इस पर ही आपको कंट्रोल करना होगा, ध्यान रखिएगा। तो अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आपके जो लव लाइफ की बात करें तो एक दूसरे के साथ समय बिताने का योग भी बनेगा, रिश्तों में प्रेम बढ़ेगा और सामने वाले के जो नेचर है ना वो आपके लिए चाहे जैसा भी हो पर आपको एक अलग फीलिंग आएगा। 13 अक्टूबर के बाद थोड़ा सा अपने फीलिंग पर कंट्रोल करना है और किसी भी तरह का विवाद ना हो इसका भी ध्यान रखिएगा, तब जाकर आपका रिश्ता लंबा टिकेगा। जो लोग वैवाहिक जीवन में हैं उनके लिए, अ, मैरिड लाइफ उत्तम है। हालाँकि, अ, मंगल की दृष्टि है आपके विवाह भाव पर तो थोड़ा सा ईगो वाला पार्ट यहाँ पर हाई रहेगा तो थोड़ा दिक्कत होगा, लेकिन देवगुरु बृहस्पति जो है ना आपके लिए बहुत हद तक आपके रिश्तों को बचा कर रखेंगे। तो मैरिड लाइफ के मामलों में लाइफ पार्टनर के स्वास्थ्य का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा, याद रखिए, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए।
करियर और बिजनेस की बात करें तो भाग्य स्थान पर शनि है और करियर आपका बढ़िया रहेगा, जो अच्छा चल रहा है, भाग्य का साथ मिलेगा। कोई शुभ या मांगलिक कार्यक्रम आपके घर परिवार में इस पीरियड में हो सकता है और बड़ा चिंता नहीं है क्योंकि शनिदेव भाग्य स्थान में है तो भाग्य का साथ मिलेगा। अगर कुछ नया शुरुआत करना चाहते हैं, पार्टनरशिप में बिजनेस करना चाहते हैं तो अभी मत कीजिएगा, नवंबर के महीने में चौदह नवंबर के बाद कीजिएगा, जब शनिदेव मार्गी होंगे तब तो ज़्यादा उत्तम रहेगा, अभी रुक जाइए। अब देखिए शुभ कार्य, मांगलिक कार्य आपके घर में जरूर होगा, यहाँ पर चीज़ें एकदम से स्थिर है। और जो राहु है ना, वो थोड़ा सा आपके लिए राहु कंफ्यूजन देगा, परिवर्तन की थोड़ी संभावना है। मन आपका जैसे कि ज़्यादा बोलने का मन करेगा, आपको हालांकि चतुर भी बनाएगा, आपको दिमाग से बहुत एक्टिव बनाएगा, संचार की तरफ आपको ले जाएगा, लेकिन स्मार्ट तरीके से काम करें, शरीर से ना करके दिमाग का यूज करें। राहु का स्वभाव ही है चतुर चालाक, साफ माइंड देता है, तो इसी का फ़ायदा आपको उठाना चाहिए। तो राहु का ये परिवर्तन जो है आपके लिए उत्तम है, दसम है, तो मन के ख्याल को आप सही रास्ते पर ले जाइए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और उपाय के तौर पर क्या करेंगे, एक तो अपने राशि के स्वामी को थोड़ा बल दे दें, ओम बुम बुधाय नमः, तो आपके लिए उत्तम रहेगा। दूसरा, आप मंगल चूंकि लग्न में बैठे हैं तो हनुमान चालीसा का पढ़कर ही दिन की शुरुआत कीजिएगा। संभव हो तो भगवान सूर्य को प्रणाम करके दिन की शुरुआत करें तो और भी अच्छा रहेगा आपके लिए। हालांकि सूर्य भी यहाँ पर ग्रहण लग रहा है तो आने वाले जो पंद्रह दिन है वो आपको थोड़ा सा संभल के गुजारना है और भगवान सूर्य को प्रणाम करना मत भूलिएगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।